नमस्कार, मैं HIMANSHU और आप देख रहे हैं टारगेट विथ HIMANSHU. उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती का इंतज़ार लाखों बीएड और बीटीसी पास युवा कर रहे हैं। पिछले कई सालों से एक बड़ी भर्ती का इंतज़ार है। आए दिन अखबारों में सूचनाएँ भी दी जाती रही हैं कि सरकार भर्ती करने जा रही है, परंतु सच्चाई सच्चाई क्या है इस वीडियो में हम थोड़ा सा इसी मामले पर चर्चा करने वाले हैं। अगर आप बीएड या बीटीसी कर चुके हैं या कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपके मन में भी एक बड़ी भर्ती का ख्याल होगा कि शायद इस महीने तक भर्ती आ जाए। और अभी अक्सर अखबारों में ये सूचनाएँ देखने को मिलती हैं, उसमें सच्चाई है या नहीं है, क्योंकि अखबारों में सूचनाएँ तो पहले के जैसी विश्वसनीय नहीं रह गई है। ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। कोचिंग संस्थान अक्सर अभ्यर्थियों को गुमराह करते हैं, इसलिए भी वो उस सूचनाओं को अखबारों में छपवाते हैं ताकि अभ्यर्थी उनके यहाँ कोचिंग लेना शुरू कर दे और उनकी कमाई शुरू हो जाए। तो सबसे बड़ा उनका मोटिव यही रहता है आपको भ्रमित करने का। पिछले एक साल दो साल से अगर आप देखें तो अखबारों में लगातार हर महीने दो महीने पर इस प्रकार की सूचनाएँ आ जाती रही हैं कि सरकार भर्ती करने जा रही है, इस माह तक भर्ती करेगी सरकार, इस महीने तक भर्ती करेगी। लेकिन सच्चाई कुछ अलग ही है। इस दौरान काफ़ी कोर्स भी इन लोगों के लॉन्च होते रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को समझ कर आपको चलना है, क्या पर्पज़ है। और मैं तो कहता हूँ कि कभी भी कोचिंग से आप मतलब सेल्फ स्टडी से आप बन जाएंगे शिक्षक, वो बेहतर है। कोचिंग से तो कोई कोचिंग वाला नहीं बना सकता आपको। जब आप अपने पर कॉन्फिडेंस रख के एक सही प्लानिंग के तहत पढ़ाई शुरू कर देंगे तो आप घर बैठ कर ही सिलेक्शन ले जाएंगे। ऐसा बहुत से लोगों ने किया है और बहुत आसान होता है चीज़ों को बस समझना और उसमें लग जाना, ठीक है। हाँ, अपने ऊपर एक कॉन्फिडेंस, अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ठीक है। तो जो लोग कोचिंग के चक्कर में पड़ते हैं या कोचिंग के भरोसे रह जाते हैं, फिर वो लोग सफल नहीं हो पाते हैं, ठीक है। चाहे कोई बड़ा जो सर्विस कर रहा है, चाहे I S P C S ले लेकर लेकर नीचे तक के, वो सेल्फ स्टडी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट उनका, उनका खुद का होता है, ठीक है। तो मैं ये कहता हूँ कि पहले तो इस पर आप फोकस करिए, सेल्फ स्टडी प्लानिंग आपकी सही होनी चाहिए, आप किस तरह से तैयारी कर रहे हैं, यह एक अलग विषय है, ठीक है। मैं इस पर चर्चा अभी बाद में करूँगा, लेकिन अभी हम बात शिक्षक भर्ती की कर रहे हैं। प्लानिंग कैसे करना है आपको, शिक्षक भर्ती की तैयारी कैसे करनी है, या यू पी टी टी अगर आपसे क्लियर नहीं हो रहा है, कुछ लोग सी टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो सी टेट और यू पी टेट बहुत डिफरेंट होता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, आप सी टेट की तैयारी किस पर्पज़ से कर रहे हैं, यू पी टेट की तैयारी किस पर्पज़ से कर रहे हैं, दोनों अलग हो जाता है, ठीक। क्योंकि आप शिक्षक भर्ती अगर उत्तर प्रदेश में देने की जा रहे हैं तो आपको लिए यूपी टेट को पढ़ना समझना ज़्यादा ज़रूरी है सी टेट की तुलना में, ठीक है। तो फ़िलहाल इसको मैं हम साइड में करते हैं। अभी अभी हम बात करते हैं नई शिक्षकों की भर्ती की। तो सबसे बड़ा प्रश्न आपके मन में यह है कि क्या शिक्षकों की भर्ती आएगी? मेरा हमेशा जवाब रहेगा ज़रूर आएगी, हंड्रेड परसेंट श्योर है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है कि भर्ती नहीं आएगी। यदि भर्ती तो आएगी, ठीक। अभी जो कहते हैं कि इस महीने में आ जाएगी या अब तक आ जाएगी, इस डेट तक। तो वो अभी थोड़ा सा मतलब एग्जैक्टली सरकार की कोई ऐसी प्लानिंग है नहीं कि अभी तक कब तक भर्ती दे देंगे। तो कोई कुछ भी कह सकता है, जैसे मैं भी कोई डेट बता ही सकता हूँ और अभी शायद बता बता भी दूँगा कि हाँ इस डेट तक मेरा अनुमान है कि सरकार भर्ती कर देगी, ठीक है। लेकिन हाँ ये है कि आने वाले दो तीन महीनों के अंदर, चार महीनों के अंदर तो कोई भर्ती की उम्मीद नहीं है, ठीक है। और अभी तो फ़िलहाल कई ऐसे केस हैं जो पहले से ही कानूनी रूप से फंसे हुए हैं, जैसे उनहत्तर हज़ार में ही कई प्रकार के केस, जैसे अड़सठ सौ शिक्षकों की भर्ती का मामला फंसा हुआ है, अभी उसमें नियुक्ति देना है सरकार को। तो ये सारी चीज़ें जब तक सॉल्व नहीं हो जाएँगी तब तक इतना आसान नहीं है। इन सब के बीच 2019, 2020, 2021, 2022 ये बैच निकल रहे हैं बी एड बी टी सी, और इनको भी शिक्षक बनने का मौका मिलना चाहिए और इसी से वो ये लगातार मांग भी कर रहे हैं। क्या शिक्षक भर्ती आएगी? प्रश्न एक। जी हाँ, इसका जवाब है हाँ आएगी, ठीक है। प्रश्न दो, कब तक शिक्षक भर्ती आएगी? कब तक शिक्षक भर्ती आएगी? मैं इसके पहले आपको थोड़ा सा बता दूँ कि इसके पहले भर्ती आई थी दिसंबर 2018 में शिक्षक भर्ती, जब हम लोग की भर्ती हुई थी, जिसमें खुद मेरा भी सिलेक्शन हुआ है। और दिसंबर 2018 में उसको 6 जनवरी को जहाँ तक मुझे याद है परीक्षा हुई थी उसकी, और उसके बाद फरवरी यानी कि 14 फरवरी के आसपास सरकार ने बोला था कि नियुक्ति पत्र दे देंगे, ठीक है। और मार्च अप्रैल में अधिसूचना जारी हो गई थी उसकी चुनाव की, और उसके बाद फिर फिर उसके बाद ये भर्ती कोर्ट में फंस गई थी शिक्षा मित्रों के मामले पर, क्योंकि सरकार ने परीक्षा के अगले दिन एक क्वालिफाइंग मार्क डिसाइड कर दिया था नब्बे और सत्तानवे का, ठीक है। तो अभी क्या है, ये तो पहले का सिनेरियो हो गया। अभी का सिनेरियो ये है कि जहाँ तक मुझे लगता है कि सरकार 2024 में शिक्षक भर्ती देने जा रही है, या 2024 में कर देगी शिक्षक भर्ती। एक, अब आप कहेंगे आप इस बात से कैसे श्योर हैं? भाई श्योर हैं, इसलिए श्योर हैं कि सरकार ने कहा है कि हमारे पास पद खाली हैं। देखिए विजय किरण आनंद जी क्या कहते हैं कि अगले दस पंद्रह साल में क्या होगा वो अलग बात है, सरकार ने कोर्ट में लिखित रूप से क्या किया है वो एक अलग बात है, तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। और दूसरी चीज़ ये भी है कि लगातार संख्या बढ़ रही है अभ्यर्थियों की, बच्चों की संख्या बढ़ रही है विद्यालयों में, तो विद्यालय में जब बच्चों की संख्या बढ़ेगी तो निश्चित रूप से आवश्यकता पड़ेगी शिक्षकों की, ठीक है। सरकार का जो लक्ष्य है कि हम इतनी संख्या में बच्चे बढ़ाएंगे, तो अभी नए एडमिशन और भी हो रहे हैं लगातार, इसमें बेसिक शिक्षा विभाग में काम हो रहा है। तो बेसिक शिक्षा विभाग में काम हो रहा है तो बच्चे बढ़ रहे हैं, और बच्चे बढ़ेंगे तो शिक्षकों की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो ये शिक्षक भर्ती तो ज़रूर होनी है, ये तो एक सीधा साधा रीज़न है। दूसरा रीज़न ये भी है कि मैंने आपको कई बार बताया भी है इस चैनल पर, अगर आप पहले से जुड़े हैं, मैंने बताया कि सरकार ने हलफनामा दाखिल किया कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, कि भैया इनके पास इक्यावन हज़ार दो सौ पचास से अधिक पद रिक्त हैं।
ठीक है, जिन पर इन्हें, इन्होंने कोई नोटिफिकेशन नहीं रिलीज़ किया था और आगे ये करने वाले हैं। इन्होंने ये बताया ये बात खुद ही सरकार से, सॉरी कोर्ट से। अब ये अलग बात है कि कोर्ट में अभी कोई दोबारा गया नहीं या कोर्ट से पूछा नहीं गया कि भैया इन्होंने अपनी भर्ती कब तक जारी करेंगे, कोर्ट ने कोई डेट नहीं दी है, ठीक है। तो इक्यावन हज़ार दो सौ पचास पद दिसंबर दो हज़ार अट्ठारह में इनके पास रिक्त थे, ठीक है। अब आप सोचिए दिसंबर दो हज़ार अट्ठारह नहीं सॉरी दिसंबर दो हज़ार अट्ठारह में तो उनकी भर्ती हुई थी, हम लोग की भर्ती हुई दो हज़ार उन्नीस में जाकर हुई, तो मान कर चलिए बीस उस तक। तो इन्होंने जब कोर्ट में फाइनल डिसीजन आ रहा था तो उस दौरान इन्होंने ये बात कही थी, मान लीजिए दो हज़ार बीस ही बोल दीजिए, दो साल हम लोग की नियुक्ति हो गए, तो दो साल पहले इनके पास इक्यावन हज़ार पद रिक्त थे। जब से शिक्षकों की भर्ती हुई है तो उसके बाद से बेसिक शिक्षा विभाग में छात्रों की संख्या बढ़ी है, घटी तो है नहीं, तो पदों की संख्या भी बढ़ेगी शिक्षकों के, क्योंकि लगातार सुधार हो रहा है। तो इक्यावन हज़ार दो सौ पचास मिनिमम है, मिनिमम गवर्नमेंट जितना चाहे भर्ती करे, क्योंकि अभी ये माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी कहा था कि पदों की संख्या का पता लगाना है, अभी ये कितने पद सृजित हो रहे हैं एक्चुअली इसका भी इसको भी डिसाइड करना शेष है, लेकिन इक्यावन हज़ार पद तो उस टाइम ही थे, उससे ज़्यादा ही पद होने वाले हैं, ठीक है। अब ये सर मैंने बोला ना सरकार को डिसाइड करना है कि वो कितने पदों पर भर्ती करने जा रही है, क्या वो एक लाख पदों पर भर्ती करेगी, डेढ़ लाख पदों पर भर्ती करेगी, अस्सी हज़ार पदों पर करेगी, या सिर्फ इक्यावन हज़ार पर ही करोगी करेगी जिसका हलफनामा उसने दाखिल किया है। तो ये पूरी तरह से सरकार का राइट है कि वो उसे कितनी भर्ती करना है, ठीक है। सब कुछ लेकर चलना है, क्योंकि हम तो ये भी कह सकते हैं कि दो लाख भर्ती सरकार कर देगी, लेकिन सरकार को बजट भी लेकर चलना है, क्योंकि आप सब सभी जान रहे हैं कि बड़ी भर्ती का मतलब बड़ा बजट, बड़ा खर्च। तो अभी एक बार मुख्यमंत्री, एक बार मंत्री जी ने भी कहा था कि हम हर साल भर्ती मतलब एक भर्ती ख़त्म नहीं हुई दूसरी चालू, तो उस समय बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी की बात आपने सुनी होगी। फिलहाल वो एक अलग मैटर है। तो प्रश्न ये आपका कि क्या शिक्षक भर्ती आएगी, इसका जवाब मैंने आपको पहले ही दिया, हाँ आएगी, ज़रूर आएगी। कब तक आएगी, तो इसके लिए डेट जहाँ तक मुझे लग रहा है कि भर्ती का विज्ञापन या भर्ती का जो एग्ज़ाम डेट वगैरह है वो दिसंबर से जनवरी के आसपास होने जा रहा है, ठीक है। और ये दिसंबर नहीं भाई साहब, अगला दिसंबर बता रहा हूँ, ठीक। ये मत सोचिएगा कि अगला दिसंबर जो नवंबर के बाद आ रहा है उसमें नहीं। तो आपकी जो भर्ती है ये 2024 में जो है, 2023 में, सॉरी 2023 लास्ट नहीं दिसंबर, यानी लगभग एक साल एक महीना अभी भी आसपास आप समझ सकते हैं, इतना आपके पास टाइम है, ठीक है। दिसंबर 2023 और जनवरी 2024 के आसपास ये भर्ती करेंगे, ठीक है। उसके पहले एक बार टीटी कराएंगे, ठीक है। उससे दो महीने तीन महीने के आसपास आप पहले का आप समझ लीजिए जुलाई अगस्त या सितंबर के आसपास 2023 में आने वाले चार पाँच महीने में कोई भर्ती नहीं आने वाली है। मुझे ये मेरा अपना विचार है, मैं ये ऑफिशियल गवर्नमेंट का कोई वक्तव्य नहीं कह रहा हूँ, जो मेरी थिंकिंग है जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, ठीक है। चीज़ों को सरकार किस तरह से ले रही है और क्या चीज़ें आगे होने वाली हैं, तो अभी तो यही लग रहा है कि दिसंबर 2024 दिसंबर 2023 और जनवरी 2024 के आसपास ये भर्ती देंगे और फरवरी के आसपास ये मतलब अपॉइंटमेंट देने की बात जहाँ तक लग रहा होगी। और उसके बाद अप्रैल वगैरह में फिर चीज़ें आप समझ नया नया सत्र बच्चों का शुरू हो जाता है। तो अभी यही है, ठीक है, शिक्षकों की भर्ती। अब आपको देखिए, ये बार बार मैं बताता हूँ कि अपने मन में डाउट मत लाया करिए। जैसे अगर आप ये कहेंगे नहीं भर्ती नहीं आएगी, आप हर बार नेगेटिव हो जाएंगे तो ये आपका नुकसान होगा। इससे कोई मतलब एक प्रकार से नकारात्मक चीज़ों, नकारात्मक माहौल मत बनाया करिए बार बार। आप सोचिए कि भर्ती आएगी और आएगी ही। हम लोग का उनहत्तर हज़ार का मामला जो है दो साल तक कोर्ट में फंसा था, है ना। हम लोग कितना परेशान थे, लेकिन इस चैनल पर जो लोग पहले से जुड़े हुए हैं उन लोगों ने देखा हम लोग किस तरह से उस सिचुएशन को फेस किए। महीने महीने की डेट लगती थी और एक सुनवाई पर कोर्ट दो मिनट सुनकर मामले को अगले दिन के लिए लगा देता था, एक महीने के बाद की फिर डेट लग जाती थी। तो उस प्रकार की मानसिक स्थिति से हम लोग गुजरे हैं, बहुत फ्रस्ट्रेट रहे हुए हैं। जो लोग पहले से जुड़े हैं वो जान रहे हैं, जो लोग बाद में इस चैनल से जुड़े हैं वो शायद अभी इस दर्द को नहीं महसूस किए हैं। हम लोगों ने भी बहुत दर्द फेस किया है। बात आज मतलब भर्ती का इंतज़ार कर रहे युवा चूँकि परेशान हैं तो उसी पर हम भी चर्चा कर रहे हैं कि देखिए हम लोग भी जो इस चैनल पर बहुत से शिक्षक जुड़े हुए हैं, सभी लोग उस सिचुएशन को समझे हैं। और आपकी तो मान लीजिए भर्ती अभी आई नहीं है, हम लोग भर्ती परीक्षा देकर और सिलेक्शन का इंतज़ार कर रहे थे कब तक आएगा। सिलेक्शन हो भी गया तो उसके बाद भर्ती कब आएगी, सॉरी सिलेक्शन हो भी गया तो वो काउंसलिंग की डेट कब आएगी, काउंसलिंग के बाद भी अपॉइंटमेंट कब मिलेगा, काउंसलिंग वाले दिन काउंसलिंग हम लोग की रुक गई थी, काउंसलिंग वाले दिन काउंसलिंग हम हम लोग की रुक गई थी। तो ये सारी चीज़ों को आप समझिए कि हम लोग ने भी कितना फेस किया है, ठीक है। तो इंतज़ार करिए और पढ़ाई करिए, ठीक है। मैं बार बार कहता हूँ कि पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। पढ़ाई अगर आप अपना मजबूत कर लेंगे तो कंपटीशन बहुत टफ होने जा रहा है और वहाँ पर आप एक दूसरे अभ्यर्थी को बीट नहीं कर पाएंगे। तो बीट करना है अगर सिलेक्शन लेना है तो मेहनत करना पड़ेगा। तो इसको इसलिए आपको बहुत, आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पढ़ाई करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और प्लानिंग के साथ कि कैसे आप करेंगे तैयारी। तब तक के लिए गुड बाय।